नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। आज से शाम छह बजे तक ही खुलेंगी सभी दुकानें। विवादों में घिरे एक दिन के शिक्षा मंत्री Mewalal chowdhary का कोरोना से निधन। Matric Inter की कंपार्टमेंटल परीक्षा हुई रद्द। पंचायत चुनाव के आयोजन पर सीएम नीतीश कुमार ने कही ये बात। लोक आस्था का Mahaparv Chaiti Chhath का हुआ समापन। तो चलिए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। लोक आस्था का Mahaparv Chaiti Chhath का हुआ समापन। बिहार का महान लोक पर्व चैती छठ पूजा का आज सुबह उगते हुए भगवान भास्कर की पूजा अर्चना के साथ ही समापन हो गया और इसी के साथ छठ व्रतियों के छत्तीस घंटे का कठोर निर्जला व्रत भी संपूर्ण हुआ। इस दौरान बढ़ते हुए संक्रमण के बीच छठ व्रतियों ने अपने ही घरों में उदीयमान सूर्य देवता को अर्घ समर्पित किया। वहीं जनपद में लोगों ने छठी माता से इस भयंकर महामारी से बचाने की कामना की। आपको बता दें कि साल में दो बार यह चार दिवसीय छठ पर्व का आयोजन होता है और यह पर्व बिहारियों के लिए खास महत्व रखता है। अब कार्तिक माह में कार्तिक छठ पर्व मनाया जाएगा। आज से शाम छह बजे तक ही खुलेंगी सभी दुकानें। सूबे में आज से शाम छह बजे के बाद सभी प्रकार की दुकानों, प्रतिष्ठान, फल, सब्जी मंडी, मांस मछली की दुकानों को बंद रखने का आदेश जारी किया गया है। नए नियम के तहत 15 मई तक इसे लागू किया गया है। इससे पहले शाम 7 बजे तक दुकानों को खोलने की इजाजत दी गई थी। बढ़ते संक्रमण की रफ्तार को देखते हुए रात 9 बजे से सुबह के 5 बजे तक आज से नाइट कर्फ्यू को भी लागू किया गया है। इस दौरान सुबह में किसी भी समय दुकान को खोलने की इजाजत रहेगी, जिसे शाम 6 बजे तक ही खोलने की इजाजत है। इसके साथ ही आज से 15 मई तक सभी सरकारी और गैर सरकारी दफ्तर भी 5 बजे शाम तक ही खुले रहेंगे। बताते चले कि रविवार को सीएम नीतीश कुमार ने ये फैसला एहतियात के तौर पर पंद्रह मई तक के लिए किया है। Matric Inter की कंपार्टमेंटल परीक्षा हुई रद्द। बढ़ते कोरोना केसेस के बीच बिहार सरकार ने राज्य में होने वाले सभी परीक्षाओं को 15 मई तक रद्द करने की घोषणा की है। इसके तहत वर्ष 2021 के बारहवीं और दसवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए फेल हुए छात्रों को अब और भी इंतजार करना पड़ सकता है। इससे पहले इंटर कंपार्टमेंटल परीक्षा 29 अप्रैल से 10 मई तक और मैट्रिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2021 का आयोजन 5 मई से 8 मई तक किया जाना था, जिसे अब 15 मई तक अगले आदेश तक स्थगित कर दिया गया है। इतना ही नहीं, बिहार बोर्ड की तरफ से होने वाली दसवीं और बारहवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा के अलावे डीएलईडी की विशेष परीक्षा को भी 15 मई तक रद्द किया गया है, जो पहले 26 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच होने वाली थी। EVM मुद्दा सुलझने के बाद अब किया जाएगा पंचायत चुनाव कर्मियों को प्रशिक्षित। राज्य में आगामी पंचायत चुनाव को लेकर EVM एक मुद्दा बना हुआ था, मगर अब यह साफ हो गया है कि पंचायत चुनाव में एम टू EVM से ही चुनाव लड़े जाएंगे, जिनसे विधानसभा चुनाव होते हैं। जिसके साथ ही अब पंचायत चुनाव में लगने वाले चुनाव कर्मियों को भी EVM से चुनाव करने के बारे में प्रशिक्षण दिया जाना है। इस क्रम में राज्य निर्वाचन आयोग ने प्रत्येक प्रमंडल के अनुसार प्रशिक्षण की तारीख और समय की भी घोषणा कर दी है। इसके तहत बाईस अप्रैल को सुबह ग्यारह बजे से दोपहर के एक बजे तक पटना, सारण और कोसी प्रमंडल के निर्वाची और सहायक निर्वाची पदाधिकारियों का प्रशिक्षण होगा, जबकि तेईस अप्रैल को तिरहुत, दरभंगा और पूर्णिया प्रमंडल के पदाधिकारियों का प्रशिक्षण होगा। वहीं चौबीस अप्रैल को मगध, मुंगेर और भागलपुर प्रमंडलों के चुनाव कर्मियों का प्रशिक्षण होगा।
आपको ये भी बता दें कि कोरोना के मद्देनजर यह प्रशिक्षण वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही किया जाएगा। लिक्विड oxygen आपूर्ति की निगरानी के लिए Jharkhand गई Bihar की टीम। Bihar स्वास्थ्य विभाग ने बढ़ते मरीजों की संख्या के मद्देनजर सारी तैयारियों को पूरा रखने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है। इसके लिए oxygen और जरूरी दवाइयों को लेकर आपूर्ति की तैयारी की जा रही है। इसकी जानकारी देते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने बताया कि Bihar से अधिकारियों की एक टीम को बोकारो और जमशेदपुर भेजा गया है, जो वहां से आने वाली लिक्विड oxygen के ट्रांसपोर्टेशन और टैंकरों की रिफिलिंग की निगरानी करेंगी। इसके साथ ही सरकार मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में रेमडेसिविर इंजेक्शन की आपूर्ति करेगी। इसके लिए सभी अस्पतालों से जानकारी मंगाई गई है कि उन्हें कितने इंजेक्शन की जरूरत है। इसके तहत इस दवा की निर्माता पांच कंपनियों से बात कर उपलब्धता के आधार पर उसे तत्काल खरीदने का निर्देश मुख्यमंत्री ने बीएमएसआईसीएल को दिया गया है। राज्य में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने में करना पड़ सकता है इंतजार। कोरोना काल में भीड़ भाड़ जमा ना हो, इसके लिए परिवहन विभाग ड्राइविंग टेस्ट की प्रक्रिया को कुछ दिनों के लिए स्थगित करने की तैयारी कर रहा है। यानी कि आपको ड्राइविंग लाइसेंस जारी करवाने में इंतजार करना पड़ सकता है। परिवहन अधिकारियों ने इसका प्रस्ताव तैयार कर लिया है, जिस पर एक से दो दिन में इस पर निर्णय लिया जा सकता है। हालांकि जिन लोगों के ड्राइविंग टेस्ट पूरे हो चुके हैं उन्हें फिलहाल राहत रहेगी। बता दें कि अभी ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया ऑनलाइन है, मगर लाइसेंस से पहले आवेदकों को ड्राइविंग टेस्ट देना पड़ता है, जिसके लिए तारीख दी जाती है और उसके बाद हर आवेदक को ड्राइविंग टेस्ट देने के लिए डीटीओ कार्यालय जाना पड़ता है। इस कारण डीटीओ कार्यालय में भीड़ हो जाती है, इसलिए फिलहाल टेस्ट रोकने या फिर उसे कम करने पर विचार किया जा रहा है। विवादों में घिरे एक दिन के शिक्षा मंत्री Mewalal chowdhary का कोरोना से निधन। Bihar सरकार के कैबिनेट में एक दिन के लिए शिक्षा मंत्री रहे Mewalal chowdhary कोरोना से जीवन की जंग हार गए। उनका निधन आज सुबह करीब साढ़े चार बजे हो गया। Mewalal chowdhary मुंगेर के तारापुर से विधायक थे और तारापुर में ही वे कोरोना से संक्रमित हो गए थे, जिसके बाद उन्हें रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद तेरह अप्रैल को पटना के पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान उन्होंने आज सुबह अंतिम सांसें ली। आपको बता दें कि उन्हें Bihar कैबिनेट में शिक्षा मंत्री बनाया गया था, मगर कृषि विश्वविद्यालय के उनके वीसी रहते हुए नियुक्तियों में कई गड़बड़ियों का उजागर हुआ था, जिसके बाद महज एक दिन में ही उन्हें शिक्षा मंत्री के पद से इस्तीफा देना पड़ा था। फिलहाल उनके दोनों बेटे विदेश में हैं। वहीं उनकी पत्नी व पूर्व विधायक नीता चौधरी ने भी 2019 में ही इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। पंचायत चुनाव के आयोजन पर सीएम नीतीश कुमार ने कही ये बात। राज्य में महामारी के मद्देनजर बीते दिन सीएम नीतीश कुमार ने कई चीजों पर रोक लगा दी है। इस बीच आगामी पंचायत चुनाव टलेगा या फिर निर्धारित समय पर ही होगा, इस सवाल का जवाब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ने अभी इस बारे में कुछ भी नहीं सोचा है। इस पर फैसला राज्य निर्वाचन आयोग को ही लेना है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग पंचायत चुनाव की तैयारियों में जुट गया है, जिसके तहत भारत निर्वाचन आयोग ने EVM की आपूर्ति के लिए पत्राचार शुरू कर दिया है। तो वहीं राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव कर्मियों को प्रशिक्षण देने की तारीख और समय को भी तय कर लिया है। ऐसे में पंचायत चुनाव के टालने के आसार तो अभी तक नहीं दिख रहे हैं।
बेगूसराय में बंद पड़े oxygen प्लांट से प्रोडक्शन हुआ शुरू। बिहार के बेगूसराय से अच्छी खबर आई है। यहां के बंद पड़े प्लांट में फिर से oxygen का प्रोडक्शन शुरू कर दिया गया है। रविवार को यहां प्लांट खुलने के बाद 480 सिलेंडर oxygen की आपूर्ति की गई है। इसके शुरू होने से बेगूसराय सहित बिहार के कई जिलों को इसका लाभ मिलेगा। बताते चले कि कोरोना महामारी के बीच पिछले एक हफ्ते में पटना समेत कई जिलों में oxygen सिलेंडर की भारी कमी हो गई थी और बिहार में oxygen उत्पादन के लिए सिर्फ मुजफ्फरपुर, पटना और बेगूसराय में प्लांट था। पटना और मुजफ्फरपुर में oxygen का उत्पादन हो रहा था, जबकि बेगूसराय का सोनी गैस प्राइवेट लिमिटेड बिजली समस्या और अन्य समस्या को लेकर फरवरी 2020 से ही बंद था, जिसके बाद oxygen उत्पादन प्लांट की जानकारी मिलते ही बेगूसराय के डीएम अरविंद कुमार वर्मा ने पहल कर इस प्लांट को चालू करवाया। लालू पर टिप्पणी को लेकर भड़क उठे आरजेडी के वरिष्ठ नेता। चारा घोटाले के मामले में लालू प्रसाद यादव को रांची हाईकोर्ट से जमानत मिलने के बाद राजद के नेता व कार्यकर्ता खुशी के साथ साथ मजबूती का अनुभव कर रहे हैं और इसी वजह से आरजेडी सुप्रीमो की जमानत को लेकर टिप्पणी करने वालों पर आरजेडी के नेता भी जवाब देने से पीछे नहीं हट रहे हैं। इस बीच भाजपा के वरिष्ठ नेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी को उन पर टिप्पणी करना भारी पड़ गया, जिसके बाद राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने भड़कते हुए कहा कि सुशील मोदी का कद लालू के सामने काफी छोटा है। उन्होंने मोदी को नौटंकीबाज बताते हुए कहा कि एक बार लालू ने विधानसभा में उनकी पोल खोल दी थी, इसके बाद खुद को फंसते देख मोदी किस तरह सदन से निकल भागे थे। उन्होंने ये भी कहा कि सुशील कुमार मोदी छात्र राजनीति से ही लालू के मामले में हीन भावना के शिकार है। राजनीति में उनकी इतनी हैसियत नहीं बन पाई है कि वे लालू को राजनीति करने से रोक सके। बड़हरिया से आरजेडी विधायक हुए कोरोना संक्रमित। राज्य में कोरोना संक्रमण की रफ्तार हर दिन बढ़ती जा रही है और आम लोगों के साथ साथ बड़े बड़े अधिकारी, मंत्री, पुलिसकर्मी और स्वास्थ्यकर्मी भी इसकी चपेट में आ चुके हैं। इसी कड़ी में सिवान जिले के बड़हरिया विधानसभा क्षेत्र से आरजेडी के विधायक बच्चा पांडे भी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। विधायक बच्चा पांडे ने इस बात की जानकारी खुद सोशल मीडिया के जरिए लोगों से शेयर की है और कहा कि वे चिकित्सकों के परामर्श का पालन कर रहे हैं। सीएम के कार्यालयों पर विपक्ष उठा रहा है सवाल। बिहार के मुखिया नीतीश कुमार के आवास के आसपास दो किलोमीटर के अंदर ही उनके आधा दर्जन से अधिक कार्यालय हैं। इतने कम दायरे में सीएम के इतने सारे कार्यालय होने पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इस पर कांग्रेस प्रवक्ता राजेश राठौर ने तंज कसते हुए कहा कि मुख्यमंत्री चाहे तो कुछ और कार्यालय बना सकते हैं, बादशाह है, बादशाह पर कोई सवाल नहीं उठा सकता है। वहीं इस मामले में राजनीतिक विशेषज्ञ अजय झा ने कहा कि इतना अधिक कार्यालय दो किलोमीटर के अंदर में रहना काफी खर्चीला है, लेकिन यदि महत्वपूर्ण स्थान पर मुख्यमंत्री का चैम्बर है जिससे सरकार के कामकाज की मॉनिटरिंग हो सकती है तो वह भी गलत नहीं माना जा सकता है, लेकिन मुख्यमंत्री का जितना कार्यालय अभी है वह ज्यादा है, इतने कार्यालय की जरूरत नहीं है। राजकीय सम्मान के साथ होगा दिवंगत शिक्षा मंत्री Mewalal chowdhary का अंतिम संस्कार। बिहार सरकार में एक दिन के लिए शिक्षा मंत्री रह चुके और मुंगेर के तारापुर विधानसभा सीट से विधायक Mewalal chowdhary के आज सुबह कोरोना के कारण पारस अस्पताल में निधन की खबर मिलते ही सुबह से ही राज्य के सियासी गलियारों में शोक की लहर दौड़ गई है। उनके निधन पर सीएम नीतीश कुमार ने गहरी शोक संवेदना जताते हुए कहा कि प्रख्यात शिक्षाविद और कुशल राजनीतिज्ञ Mewalal chowdhary के निधन से अपूर्णीय क्षति हुई है। इसके साथ ही उनका अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ करने की भी घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने अपने शोक संदेश में कहा कि उनके निधन से वह व्यक्तिगत रूप से मर्माहत है। इसके साथ ही विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा के साथ ही जदयू खेमे के नेताओं ने भी उनके निधन पर शोक संवेदना व्यक्त की है। देश भर में आए ढाई लाख से ज्यादा कोरोना मामले। देश में कोरोना का कहर जारी है और इसके साथ ही नए मामलों के साथ साथ मौत के आंकड़ों में भी लगातार वृद्धि हो रही है। पिछले 24 घंटे में देश भर में कोविड 19 के सारे रिकॉर्ड टूट गए। वर्ल्डोमीटर की रिपोर्ट के मुताबिक रविवार रात 12 बजे तक 24 घंटे में देश में कुल दो लाख पचहत्तर हजार तीन सौ छह नए मामले सामने आए हैं, जबकि इस दौरान 1625 लोगों की जान गई है। इसके साथ ही देश भर में एक्टिव मामले उन्नीस लाख तेईस हजार आठ सौ सतहत्तर हो चुके हैं। बात अपने बिहार की करें तो बीते दिन के बीते 24 घंटे में कुल मिलाकर 8,690 नए मामले सामने आए हैं। वहीं 3,460 मरीज स्वस्थ होकर घर भी लौट चुके हैं, जिसके बाद बिहार में एक्टिव केस की संख्या चौवालीस हजार सात सौ हो चुकी है। लगातार तीन मैच जीतने के बाद आरसीबी ने पॉइंट टेबल में बनाई पहली जगह। आईपीएल 14 में इस बार बैंगलोर की टीम शुरुआत से ही धमाका कर रही है। यह ऐसी इकलौती टीम बन चुकी है जिसने अभी तक खेले गए तीनों मैच में जीत दर्ज किया है और इसी के साथ ही आईपीएल की पॉइंट टेबल में छह अंक लाकर आरसीबी ने टॉप पर कब्जा जमा लिया है। वहीं दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के खाते में चार चार पॉइंट्स है, लेकिन बेहतर नेट रन नेट के दम पर दिल्ली कैपिटल्स दूसरे और मुंबई इंडियंस तीसरे पायदान पर है। चेन्नई सुपर किंग्स चौथे पायदान पर है, जबकि पंजाब किंग्स सातवें पायदान पर खिसक गई है। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद की बात करें तो लगातार तीन हार के बाद टीम आखिरी पायदान पर पहुंच चुकी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आज शाम होने वाले आईपीएल मैच में चेन्नई सुपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स में से किस टीम का पलड़ा भारी है? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़े खबरों को देखते रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।